coal mill में ज़्यादातर आग लगती है बारिश के समय। अगर कोल में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है, कोल बहुत ज़्यादा गीला है, तो coal mill में आग लग जाती है बारिश के समय, क्योंकि कोल एकदम जम सा जाता है coal mill के अंदर। और उसके बाद रबिंग सरफेसेस होने के कारण, एकदम ज़्यादा फ्रिक्शन और हीट जनरेट होने के कारण उस कोयले में आग लग जाती है। और आपको ये जान के भी बहुत हैरानी होगी कि स्टीम से आग बुझाया जाता है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और तिलक लगा के स्वागत करता हूं आपका mechnaical guru यूट्यूब चैनल पर। चाहे आप इंडिया में किसी भी बड़े power plant में चले जाओ, चाहे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में हो, चाहे वो किसी प्राइवेट कंपनी के अंडर में हो, वहाँ पे आपको एक पल्वराइज्ड कोल फायर्ड बॉयलर जरूर देखने को मिलेगा। एक पीएफ बॉयलर आपको देखने को मिलेगा और एक पीएफ बॉयलर में ज़रूरत पड़ती है एक pulverizer plant की। इस video में हम एक pulverizer plant के बारे में बात करेंगे, क्या होता है pulverizer plant, कैसे काम करता है, क्या काम करता है और किस तरह हमको फ़ायदा होता है एक pulverizer plant लगाने से। इसी बारे में इस video में बात करने वाले डिटेल से आपको आखिरी तक बने रहना पड़ेगा मेरे साथ। मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं mechnaical guru. चलिए करते हैं इस video को शुरू। भाई लोग, PF boiler, pulverised coal fired boiler, इसका नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ पे pulverizer plant का इस्तेमाल किया जाता है कोल को पल्वराइज करने के लिए। अब ये pulverization क्या होता है डिटेल में इसके बारे में बात करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं भाई लोग, कोल को हम जितना बारीक पीस लेंगे उसको जलाने में हमें उतनी ही आसानी होगी और यही करता है pulverizer plant. Pulverizer plant coal को बहुत बारीक पीसता है, 80 माइक्रॉन 100 माइक्रॉन तक एवरेज कोल साइज रहता है। ये वेरी कर सकता है 75 माइक्रॉन से 150 माइक्रॉन के बीच, लेकिन एवरेज कोल साइज जो हमको एक pulverizer plant प्रोवाइड करता है वो करीबन 75-80 माइक्रॉन के आसपास रहता है। अब इतना बारीक कोयला जब हम बॉयलर में हमारे भेजते हैं तो वो बहुत अच्छे से जलता है, बहुत अच्छे से बर्न होता है, वो एकदम गैस की तरह हो जाता है, एकदम बारीक कड़ रहता है, एकदम फाइन रहता है ये कोयले का पाउडर। और ये जब जलता है तो ये गैस की तरह जलता है, जिससे हमारी कंबशन एफिशिएंसी भी बढ़ जाती है। हम लोड के साथ हमारे बॉयलर को आराम से वेरी कर सकते हैं, जो भी पैरामीटर्स हैं हमारे बॉयलर के, और हमको ज़्यादा कंट्रोल मिल जाता है। इसके अलावा बहुत सारे फायदे हैं। हम बड़ा power plant इसीलिए बना पा रहे हैं आज की डेट में क्योंकि हमें पता है pulverizer plant के बारे में और हम कोल को पल्वराइज करना जान चुके हैं। लेकिन भाई लोग, अगर आपके स्टीम जनरेट करने की कैपेसिटी 100 टन प्रति घंटे से कम है, अगर आप 100 टन प्रति घंटे से कम स्टीम जनरेट कर रहे हैं तो फिर आप pulverizer plant अगर लगाएंगे तो आपको नुकसान ज़्यादा होगा भाई, क्योंकि इसको चलाने में भी बहुत खर्चा होता है। अब ये pulverizer plant काम कैसे करता है, इसका काम क्या है मैं आपको बताया ना, कोयले को बारीक पीसना। डिटेल से जानते हैं कि आखिर इसमें अब होता क्या है। जैसा कि आप लोग जानते हैं power plant में एक कोल हैंडलिंग प्लांट रहता है। कोल हैंडलिंग प्लांट में क्रशर रहता है। क्रशर एक स्पेसिफिक साइज में कोल को क्रश कर देता है, एक स्पेसिफिक साइज में जो बड़े बड़े कोयले के टुकड़े उसको एक स्पेसिफिक साइज तक तोड़ देता है और उसे फिर भेजा जाता है बंकर में। यह बंकर जस्ट मिल के ऊपर में रहते हैं, ठीक है। pulverizer plant के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, तो ये कैसे हम कोल को एकदम बारीक पाउडर में पीस रहे हैं उस बारे में मैं बता रहा हूँ। बंकर रहते हैं बड़े बड़े, जहाँ पे कोल हैंडलिंग प्लांट से कोयला क्रशर के थ्रू होके एक स्पेसिफिक साइज में बंकर में पहुंचता है, वहां पे स्टोर हो जाता है। बंकर के नीचे एक gate रहता है, इस gate से कोयला नीचे आता है एक फीडर में। यह फीडर दो तरीके के होते हैं और भी इनके टाइप्स हैं, अमूमन वॉल्यूमेट्रिक फीडर, ग्रेवियोमेट्रिक फीडर का इस्तेमाल किया जाता है। डिटेल में आगे चल के हम इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो बंकर से कोयला गिरता हमारे फीडर के ऊपर और फीडर डिसाइड करता है कि कितना कोयला हमको मिल में भेजना है पीसने के लिए। तो फीडर से कोयला गिरता है हमारी coal mill में। coal mill में हमारा कोयला पिसता है। coal mill में बड़े बड़े रोलर हो सकते हैं, इसके अलावा और भी दूसरे तरीके हैं जिससे हम कोयले को बारीक कणों में पीस सकते हैं, इसके बारे में भी हम आगे में बात करेंगे। तो बेसिक बात यह है कि coal mill में कोयले को बारीक पीसा जाता है, ठीक है। अब coal mill में जब कोयला पहुंचता है तब हमें यह इंश्योर करना रहता है कि वो गीला ना हो या फिर जब हम उसे पीस रहे हैं तो वो चिपके ना, ठीक है। तो इसलिए हम हॉट एयर भेजते हैं coal mill में। हॉट एयर हम प्राइमरी एयर फैन से एटमॉस्फेयर से सक करते हैं, उसे एयर प्री हीटर में भेजते हैं। एक बाईपास भी होता है प्राइमरी एयर फैन से जिससे हम कोल्ड एयर भी लेते हैं। बेसिकली हॉट एयर हम बनाते हैं एयर प्री हीटर में प्राइमरी एयर फैन से एटमॉस्फेयर से एयर लेके, और उसे फिर हम coal mill में हमारी भेजते हैं जो हमारे कोल को ड्राई करने का काम करता है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे भाई लोग, अगर आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस होगा तो coal mill में ज़्यादातर आग लगती है बारिश के समय। अगर कोल में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है, कोल बहुत ज़्यादा गीला है, तो coal mill में आग लग जाती है बारिश के समय, क्योंकि कोल एकदम जम सा जाता है coal mill के अंदर। और उसके बाद रबिंग सरफेसेस होने के कारण, एकदम ज़्यादा फ्रिक्शन और हीट जनरेट होने के कारण उस कोयले में आग लग जाती है। और आपको ये जान के भी बहुत हैरानी होगी कि स्टीम से आग बुझाया जाता है। coal mill में अगर आग लगती है तो उसे वाटर से नहीं बुझाया जाता, उसे स्टीम से बुझाया जाता है। तो बेसिकली हम हॉट एयर भेजते हैं इस coal mill में, ताकि ये कोल में अगर कुछ मॉइस्चर वगैरह है तो वह हट जाए, वो कोल अच्छा गर्म हो जाए, ड्राई हो जाए बेसिकली, ठीक है। फिर हम उसे पीस देते हैं और उसके पास एक क्लासीफायर से पास करते हैं। क्लासीफायर जैसे नाम से समझ में आ रहा है, ये क्लासीफाई कर देता है, ये तय करता है कि इतने ही पार्टिकल, इतने ही साइज का कोल हमारे बॉयलर में जाना है, और उससे थोड़ा भी साइज अगर कोल का बड़ा हुआ, पार्टिकल का साइज उससे भी थोड़ा भी बड़ा हुआ, तो ये क्लासीफायर उसे आगे जाने नहीं देता। यानी कि क्लासीफायर की मदद से कि स्पेसिफिक साइज का कोल ही बॉयलर में पहुंचता है और बढ़िया तरीके से जलता है और हमें एनर्जी और पावर और इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। तो क्लासीफायर से कोल निकलता है।
लेकिन जो हॉट एयर है वो एकदम ज़्यादा हॉट भी नहीं होनी चाहिए, इतनी ज़्यादा भी हॉट नहीं होनी चाहिए कि क्लासीफायर से निकलने के बाद कोयला वहीं पे जल जाए, क्योंकि एयर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। इसलिए हम हॉट एयर और कोल्ड एयर को मिक्स करके एक स्पेसिफिक टेम्परेचर में ही एयर को, या फिर ये जो एयर और कोल, फाइन कोल पार्टिकल का ये जो मिक्सचर है एक स्पेसिफिक टेम्परेचर में ही बॉयलर तक पहुंचता है। इसका टेम्परेचर हम मेंटेन करते हैं कोल्ड एयर को इस मिक्सचर से मिला के, यानी कि हॉट एयर और कोयले का जो फाइन पार्टिकल का जो मिक्सचर है इससे कोल्ड एयर को मिला के हम इसका टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं। तो ये भाई लोग काम होता है pulverizer plant का, कोयले का चूरा करना और उसके बाद उसको ट्रांसपोर्ट करना सही तरीके से बॉयलर में। इसके लिए ड्राई करने के लिए, कोयले को सुखाने के लिए हवा ली जाती है एटमॉस्फेयर से, जिस पंखे से ली जाती है उसे बोलते हैं प्राइमरी एयर फैन। और यह हवा को हम गर्म करके coal mill में हमारी भेजते हैं ताकि हमारा कोल सूख जाए। और ये हवा गर्म होती है एयर प्रीहीटर की मदद से, जो बॉयलर के अंदर ही लगा रहता है। और ये हॉट फ्लू गैसेस से हीट एक्सचेंज करता है, हॉट फ्लू गैसेस से गर्मी लेता है। और ये एयर जो प्राइमरी एयर फैन से गई है एयर प्रीहीटर में, यह गर्म होती है और फिर coal mill में जाती है, जिससे हमारा कोल ड्राई होता है और क्लासीफायर उसे क्लासीफाई कर देता है। और ये जो हॉट एयर हम भेज रहे हैं, यही हॉट एयर हमारे कोल को ट्रांसपोर्ट करने का भी काम करती है हमारे बॉयलर तक। लेकिन भाई लोग, कोल को जलाने के लिए इतनी ही एयर पर्याप्त नहीं होती है बॉयलर में, इसके लिए हमको एक और एयर भेजना पड़ता है, और एयर भेजना पड़ता है जिसका नाम है सेकेंडरी एयर। सेकेंडरी एयर भी हम एटमॉस्फेयर से ही लेते हैं और इसे बॉयलर में हम भेजते हैं, जिससे कि एयर और फ्यूल का प्रॉपर मिक्सचर बनता है और हमारा फ्यूल अच्छे से बर्न होता है। तो भाई लोग, यही थी कुछ बातें इस video में। हम pulverizer plant के बारे में बात किए, बेसिक बताया और थोड़ी सी डिटेल्स आपको मैंने बताने की कोशिश की। उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक करना बनता है, लाइक जरूर करना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और mechnaical guru यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि इस तरह के video आपको मेरे ही चैनल में मिलेंगे और कहीं नहीं मिलने वाले हैं। जय जवान जय किसान।